Hello friends, this is Dijashek and you are welcome in your YouTube channel, The Study with Chemistry. Today I will start a new topic of solution, जपेज़िन देखने माने है। इस डिपरेशं इस फ्रेशं परक्स्टिजिटकर लेक्शरे तो फिरस्टली आज हम सबसे पहले को स्टाट कहने से पहले हमें सहें गेजे पर एक आज सांगेंगे。 आज हम बेसिकली देखेंगे निप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंग क्या होता है और इस पे बेसिंग जोते हैं तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिकुश्ट करता हूँ कि अगर आपने वीडियो को सस्ट्राइब में किया है तो प्लीज इसे लाइक प्लीजिंग पॉइंट को लेकर सबीके में में कुछ ऐसे एंजब्शन है कि इससे कुछ क्लियर कट नहीं हो पाता है तो सबसे पहले मैं आज आपको फ्रीजिंग पॉइंग का डिप्रिशन दुखा तो फ्रीजिंग पॉइंट आप लिकुट इस टमप्रेचर एट विच वेफर प्रेशर और सौलमेंट इन इस लिकुट एंड सॉलिट फिच विकाम इक्वाल ओके तब दिचे तब दक तो डिपूइंट पॉइंट नहीं हम रिकॉल करएंगे तो पिजिंग पॉइंट का किस केस में आता है कि लिकुट केस में आता है एन्वी जब कोई लिकुट तो मैं ही कह रहा हूं, fixation of a liquid is the temperature at which vapor pressure of a solvent in its liquid and solid phase become equal, चैशनी कि liquid का vapor pressure है ठीक और एक जब उसी liquid का solid में vapor pressure जब इक्वर हो स्वाइं तोकि यह क्लिए क्या होता है क्युंक्य नेक्ष्ट मां ऐस्वीड बैपेशए आयु लिवेपर पेशे अट वे कॉला जाएं तो बोलेकं पहाँ पॉइब की इमड़ से नेक्ष्टनेयों अब धर तो यहा है performs और एक इसी का solute का एक पाट एक पाट यह ले देती तो अगर इसमें को एक non-volatile solute को मिला देते हैं ठीक तो इसका जो वैपर प्रेशर होगा इसके और जिसले के वैपर प्रेशर से फ़र डाउ गुझाया यह उसी बात तो कह रहा है as we know that the vapor pressure of the solution containing non-volatile solute is lower than that other pure solute okay clear next one its freezing point will be lower than that other pure solute यानि कि यह जो नयावदा solution अना है इसका जो freezing point होगा इसके original के point से फ़र लोग जाएगा ठीक उस नवलवर का solute को मिलाने से अब इस इसको हम एक graph के दूर क्लियर करते हैं ठीक आई देखते हैं तो इस graph basically हम सबसे पहले तो यह clear कर लेंगी कि जह हम वेपर प्रेशर और तंप्रिशर के इस graph fraud करते हैं यहां पी हम रज़न टाइम है जब हमने कि इस पॉइंट पर इसका टेमपरचर टी नौट एफ है जाने की ओके और जब शॉल्ट्री मिस किया तो उस केस में इसका टेमपरचर टी एफ हो गया ठीक तो यह जो चेंज होगा यहीं चेंज कहलाता है इस पॉइंट का रेट का कम हो गया ओके ठीक है तीस से पॉइंट हो गया एक इस पॉइंट के यह जो फूइंट होता है वह किसको इंट करता है तो इस तरीके से डिप्रेशन इंट को फॉइंट के इस तरीके से अब यह तर्म है जो कि हमारा बॉलर्टी है तो मॉलर्टी में होता है नमबार मॉला-solute प्रजेंट इस पॉइंट इस पॉइंट इस पॉइंट इस पॉइंट करते हैं इस पॉइंट करते हैं अब इसको रियार्इज करके तो मॉलर्टी इस पॉइंट कर रहे हैं इस पॉइंट करते हैं एक और इस पॉइंट करते हैं ठीक है यह कुछ इसके अप्लिकेसन ही करे जेकर रहे हैं कि इथालीन ग्लाइकॉल इच यूज़ तो वार्ट इन डेडियाटर तो लोगर इस पॉइंट इस पॉइंट इस पॉइंट करते हैं जिससे कि इसके रेडियाटर जो वो पूर हो जाए और जल्दी ठंडा ना हूँ इसलिए ऐसे सबस्टान सब्सक्राइब कहते हैं एंटी फ्रीज सेलूशन अन्य कि इथालीन ग्लाइकॉल इस अन्य कि इसलिए जो यूरो के कुछ कंट्रीज होते हैं वहार के रोडों में कुछ श्नो फॉल्स हो जाते हैं तो उन्हें कभी कभी तो इसको सटाना काफ जो कि इन्हें जो कार्कॉल टॉल्स होता जिससे की तक्स्विकल पार्ण हमारे आउट लिर होते हैं तो फर्स्ट कोश्च है हमारा सपोज टू एलिमेंट A एंट B कमपाउंड विपन फार्मॉला AB2 एंट AB4 ओके दो कमपाउंड हैं A और B के जिसकी मौलक्टल फार्मॉला है AB2 एंट AB4 वें डिसल़् इन 20 Gramm भिंजीन थी 1 Gramm of AB2 लोड़ दूखरी 0.5 by 2.3 Kelvin वें 1 Gramm of AB4 लोड़ इन भाई 1.3 था तो धा मेरा मलाद आपर्सन पार्ण फार्मॉला पार्ट लिपन गेट पार्मॉला लोड टन पिक फ्रेशर भिंजीन नहीं कि हम इसे जो पशिशन है उसमें atomic mask calculate करना है कि capital A क्याप भी है खर्ष देखेंगे हम AB2 की बारत ही करें यान इक टाइपर दो का element है AB य से गया जो compound बना है उसरे वह घृट ए V2 और B से गया compound बना है उसरे बनें AB4 ये clear बहले पेले अब जितनी value इसके पादं के वह न दोसे नोट का कि अपर इसको formula की value पूट करते हैं daily take value के वह रही है Wb, W1R, W1R, F1R, okay MbA की value पूट करते हैं में formula मुट पूट के value आगे हाई है कटके 110.87 gram per more अब ऐसे calculate के रहें AB4 तो calculate के value आगे 1 ant6.5 इस तरहीं के solve का लेंगे वीडियो तो पड़ी हो जाएगी इसलिए उन्हें ने प्रोच को अपले सिल्क आप लिक ऐसे करना से अब हम देखेंगे लेट ए ग्राम पर मॉल और बी ग्राम पर मॉल वी दयाटापिखमेसा रिस्पर्टरवली एड़ एड़ी एड़ी यानि A और B के टॉपी मासों को हम ने small a small b कहा दिया यह small a small b कि स्क्रिंट में है जैसे के लिए एक के टॉपी मास यह है और B का B है B यहाँ टू टाइम की यूज़वा तुम भी लिखेंगे किसका है A plus 2B और इनको यह टॉपी मास हमने के लिखेंगे के लिखेंगे के लिखेंगे दोनों को फॉल करके हम यह यहाँ सारा कटके तो इस तरीके से अब इस तरीके से हमने A और B की वैल्वा पाइंगे लिखेंगे के लिखेंगे के लिखेंगे के लिखेंगे जो मुल्य मास होगा हमने निका रहा तो 42.64 और 25.59 तो आप इसके स्कीन स्वाट लेते रहेगे गाए ठीक है नेक्ट कुर्शन को देखते हैं कैल्कुलेटर मास आप एस्कॉल्विक एशिट ओके चीज़का फॉल्मला यह है तो इसके स्कॉल्विक एशिट का मुल्व मास में कल्कुलेट करना है तो जो वैल्विक एशिट का मास में है और स्कॉल्विक एशिट का मुल्व मास में कल्कुलेट करना है तो पहले स्कॉल्व होके इस तरीके सांके 5.08 तो हिंस 5.08 अप इस नेटे तो भी डिस्वाब तो इस तरीके से हम आज के लेक्चर करते हैं तब तक के लिए थैंक पहली मच्छी